फिलाल जान लेते हैं मेश, ब्रिश्यिप और मित्छ राशी वालों का आज का दिन कैसा होगा सब्सक्राइले बात करते हैं मेश राशी वालों के लिए आज का दिन अच्छा हो सकता है अगर वो अपने गुश्य पर थोड़ा काबू बना का रखें तो आपको चारों तरफ से शुब समचारों की प्राप्ती होगी घर परिवार में कोई मांगलिक आयोजन भी हो सकता है जिससे मन परसं रहेगा और परिवार के लोगों के साथ अच्छा समय वतीत होगा वरेशर बाशी व्रेशन राशी वालों के लिए भी आज का दिन काफी उत्तम है, घर में या किसी रिष्टेदार की यहां कोई मांगिक आयोजन हो सकता है, जिससे और परिवार के साथ यात्राइब भी हो सकते हैं, दूसरों की भलाई और जन कल्यान के कारियों में रूची बनी रहेगी अगर आज गलत संगती से बचके रहें तो दिन उत्तम होगा, और परिश्रम के अनुसार आपको आज हर परा से लापकी प्राप्ती होगी, वानी में भी अच्छी मदूर्दा रहेगी, और दूसरों के साथ आप अपने अच्छे संबंध आज बना करके रखेंगे, और परव हाईयों के रिष्टे हमारे खराब हो जाते हैं, करक राशी वालो के लिए आज दिन कुछ खटा मिठा है, काम काज में हर तरह से मन लगेगा, परवारिक सुक में भी कोई कमी नहीं होगी, समाज में भी मान परदेशा की वदी देखने को मिलेगी, और नहीं नहीं चीजों क बारे में जानने की उच्छुकता भी बड़ेगी, पंतु आज नशे वगारा का सेवन ना करें, उससे बचके रहें, वरना स्वास्ते के उपर कोई भी परिशानी हो सकती है। वो देखने को मिल सकती है। परिवार के लोगों और परिचितों से किसी ना किसी बात को ले करके मन मुटाब भी संबब है। कन्या राशी वाले अगर आज अपने आपको गले संती से थोड़ा बचा करके रखें, उसके अकाशन में ना जाए तो दिन हर तरह से उत्म होगा। काश में अच्छा धनलाब होगा, परवारिक सुख मिलेगा, शिक्षा प्रत योगता में काम्याबी मिलेगी पढ़ने लिखने वाले बच्चों को। फिलहाल जान लेते हैं तुला, व्रिशिक और धनुराशी वालों का आज का दिन कैसा होगा। तुला राशी, तुला राशी वालों के लिए खुद के लिए तो हर तरह से उत्तम दिन है, परिवार से मिलने वाला सुख और सर्योग अच्छा रहेगा, आपकी दिमागी शक्ती में भी व्रदी देखने को मिलेगी, आपकी वाली का परभाव दूसरों पर अच्छा अच्छा दिन है, आज आपको शुब समचारों की प्राप्ती तो होगी मान समान भी मिलेगा, परंतो किसी दूसरे व्यक्ती द्वारा विश्वास घात आपके साथ हो सकता है, और जिसके कारण गुस्य की मात्रा बढ़ सकती है, और बच्चों की तरफ से भी कोई नो कोई चिंता जना खलात उत्पन हो सकते हैं, धनुराशी, धनुराशी वालों के लिए भी खटा मिठा ही दिन है, आज समाज में तो आपको मान समान पराप्त होगा, इश्वर की तरफ भी आपकी आस्ता बनी रहेगी, लेकिन परिवार में किसी का स्वास्ते खराब हो सकता है, ध मक्का राशी, मक्का राशी वालों के लिए लगबग दिन काफी अच्छा है, आपको शुब समचारों की प्राप्ती होगी, समाज में मान समान की भी प्राप्ती होगी, आपकी वाली का परभाव दूसरों पर उत्तम रहेगा कुम राशी, कुम राशी वालों के लिए ये समय ठीक नहीं है, इसके अंदर कामकास में भी परशानियों के योग है, माता पिता के साथ किसी भी तरह के तनापून संबद बन सकते हैं, शरीर में अलस्या की परधानता बनी रहेगी, और पढ़ने लिखने वाले बच्चों क अभी पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, और यात्राओं को ये समय नहीं है, बेटा इस वट में यात्रा अगर हो सके तो ना करें, क्योंकि किसी भी परकार की अप्रिय घटना घटित हो सकती हैं। यात्राई भी हो सकती हैं।